Hello friend, welcome to my channel Tanu ki recipe. आज की हमारी रेसिपी है kache aloo ka nasta, वो भी बहुत झटपट से बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में ये बनकर रेडी हो जाता है। रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे हमारी रिक्वेस्ट है, अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इधर हमने छः आलू लिए, मीडियम साइज़ के kache aloo लिए हैं और अच्छे से छील के इनको धुल के रेडी करके रख लिया है। पानी में इसलिए डाल दिया था ताकि ये ब्लैक ना पड़े। उसके बाद हमने इधर ग्रेटर लिया है, जो मीडियम वाला ग्रेटर होता है वो ले लेना है और थाली ले लिए, उसमें हमें आलू को ग्रेट कर लेना है। जो ज़्यादा बारीक वाला ग्रेटर होता है उससे भी नहीं ग्रेट करना, ना ज़्यादा बड़े बड़े, जो मीडियम वाला होता है उसी से ग्रेट करोगे तभी नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी और करारा बनेगा। सारे आलू इसी तरीके से ग्रेट करके रख लेंगे हम। इधर हमने सारे आलू ग्रेट करके रख लिए हैं। उसके बाद इसको हमें दो बार अच्छे से क्लीन कर लेना है। जो स्टार्च वगैरह होता है वो निकल जाएगा और, और आलू भी अच्छे से क्लीन हो जाएँगे। इधर हमने आलूओं को अच्छे से धुल के क्लीन करके ले लिया है। छलनी से एकदम छान के लेना ताकि पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए इसमें। बहुत ही खिले खिले इस तरीके से आलू होने चाहिए। उसके बाद बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। आधा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे और नमक को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद उसके बाद पाँच मिनट के लिए इसे ढककर इसी तरीके से छोड़ देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, अभी ढक्कन को हटा देते हैं। और ये देखिए नमक का जादू, कितना पानी इसने छोड़ा है ना, जब एकदम निचोड़ के डाला था तब भी इतना पानी इसने छोड़ दिया है। इससे क्या होगा ना कि जैसे हम बाइंडिंग के लिए कुछ आटा वगैरह डालते हैं तो वो कम आटा लगने वाला है। इसको अच्छे से फिर से निचोड़ देंगे आलूओं को, एक बाउल में इधर हम थाली में रख लेंगे। सारे आलू इधर हमने अच्छे से निचोड़ के ले लिए। उसके बाद जो मीडियम साइज़ का प्याज एक लिया है लंबे पीस में कट करके, इसको डाल देंगे इसमें। उसके बाद दो से तीन ग्रीन चिली डाल देंगे बारीक कटी हुई। उसके बाद इधर हमने सौंफ ली है दरदरी कुटी हुई आधी चम्मच, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच रेड चिली पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा। उसके बाद कस्तूरी मेथी डालेंगे इसमें एक चम्मच। उसके बाद धनिया डालेंगे फ्रेश बरा बारीक कटा हुआ। धनिया थोड़ा ज़्यादा डालेंगे तभी नाश्ता अच्छा बनेगा। उसके बाद इधर sooji लिए हमने चार चम्मच भरकर sooji डाल देंगे इसमें। sooji नहीं है तो बेसन भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो या गेहूं का आटा भी यूज कर सकते हो। बाइंडिंग के लिए बहुत कम आटा लगने वाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे और पेस्ट बनाकर हमें रेडी कर लेना है। इधर पेस्ट हमारा बनकर रेडी हो गया है। उसके बाद इसको हम ऐसे हाथ में लेंगे, थोड़ी जैसे बॉल्स बनाते हैं छोटी छोटी नींबू आकार इतने उतना ही पेस्ट लेना है। उसे हाथ से दबाते हुए इसको इस तरीके से फैला देंगे।
उसके बाद इसके अंदर चीज़ क्यूब्स रख देंगे इसमें। अगर आपके पास पनीर है तो वो भी आप इसमें रख सकते हो। और इसको अच्छे से दबा देंगे और इसे कवर कर देंगे चीज़ क्यूब्स को। थोड़ा सा पेस्ट और लगा देंगे ऊपर से ताकि अच्छे से कवर हो जाए। इसको हमें लंबा शेप देना है। आप चाहो तो गोल भी शेप दे सकते हो, इसमें शेप आप अपनी पसंद के दे सकते हो। और इसी तरीके से सारे नाश्ते को हम बनाकर रेडी करेंगे। बहुत ही झटपट से ये बन जाता है। अगर आपके पास कोई पनीर वगैरह नहीं है तो आप इस तरीके से सिंपल भी बना सकते हो। इधर हमारा सारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया। बहुत ही झटपट और बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। और इसे आप चाहो तो गोल भी बना सकते हो और नहीं तो ऐसा लंबे शेप भी इसको दे सकते हो। इधर ऑयल को हमने पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। उसके बाद एक एक करके इसमें नाश्ता डाल देंगे। जितना कढ़ाई में स्पेस होगा उतना हम एक साथ डाल देंगे इसमें। और गैस को ना मीडियम फ्लेम पे ही कर देंगे, तभी नाश्ता हमारा अच्छा सिकेगा, एकदम क्रिस्पी और करारा, अंदर तक अच्छे से सिक पाएगा नाश्ता। उसके बाद इसको हम पलट देंगे। बहुत ही प्यारा कलर आया है। सारे नाश्ते को इसी तरीके से पलट देंगे। आपको देख के पता चल रहा होगा कितना प्यारा कलर आया हुआ है नाश्ते में। दूसरी तरफ भी सेम इसी तरीके से सेक के रख लेंगे। इधर हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया। बहुत ही प्यारा कलर आया। आप इसे चाय के साथ एंजॉय कर सकते हो शाम की, या धनिया की चटनी के साथ, सॉस के साथ, किसी के साथ भी आप इसे एंजॉय कर सकते हो। रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।